नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है soil science world YouTube channel में। आज इस वीडियो में मैं बात करूंगा Bihar Agricultural University की ओर से एडमिशन नोटिस निकाला गया है M.Sc और PhD programme में। अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आपकी एप्लीकेशन फॉर्म कब स्टार्ट हो रहे हैं, फॉर्म की फ़ीस कितनी है और आपकी लास्ट डेट क्या रहेगी। आप यहाँ पर देख सकते हो Bihar Agricultural University से प्रोस्पेक्टस जारी कर दिया गया है M.Sc PhD programme के लिए। यहाँ पर आगे हम डिटेल से बात करेंगे आपके यहाँ पर। सबसे पहले हम बात करते हैं कौन-कौन से कॉलेज है। तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि यहाँ पर जो एग्रीकल्चर कॉलेज बताए गए हैं तो पांच एग्रीकल्चर नंबर ऑफ कॉलेज है और एक हॉर्टिकल्चर कॉलेज है। और आपकी जो M.Sc और PhD degree होगी वो यहाँ पे faculty of agriculture Bihar agriculture university में होगी। पहले मैं यहाँ पर बात करूँगा आपके इम्पोर्टेंट डेट्स की। आप ये नोट कीजिएगा, यहाँ पर आपकी टेंटेटिव डेट्स दी गई है। आप यहाँ पर देख सकते हो आपके ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं 20 जुलाई से और इसकी लास्ट डेट 20 अगस्त दी गई है। आगे हम बात करेंगे डाउनलोड एडमिट कार्ड की। तो आपको जो एडमिट कार्ड डाउनलोड करना है यूनिवर्सिटी की वेबसाइट से वो 1 सितंबर से 5 सितंबर के बीच में आपको अवेलेबल हो जाएंगे। और आपके यहाँ पर एग्ज़ाम की डेट दी गई है 5 सितंबर 2021। आगे मैं बात करूँगा एप्लीकेशन फ़ीस की। तो M.Sc programme के लिए जनरल और अदर कैटेगरी के आठ सौ रुपये और एससी और एसटी के लिए चार सौ रुपये रहेंगे। और PhD programme के लिए एक हज़ार रुपये, जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस के लिए और एससी और एसटी के लिए पाँच सौ रुपये फ़ीस रहेगी। हम बात करते हैं आपके मास्टर डिग्री प्रोग्राम के लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की। तो आप यहाँ पर देख सकते हो आपको मिनिमम सिक्सटी परसेंट मार्क्स चाहिए बैचलर डिग्री में और एसटी और एससी कैंडिडेट के लिए फिफ्टी फाइव परसेंट मार्क्स होने चाहिए। आप ये नोट कीजिएगा, आपका bachelor degree ICAR recognise college और इंस्टीट्यूट से होनी चाहिए। जो स्टूडेंट अभी फाइनल ईयर में पढ़ रहे हैं वो यहाँ पर एलिजिबल है और अप्लाई कर सकते हैं एडमिशन के लिए। आपको एडमिशन की फर्स्ट काउंसलिंग के समय आपको पीडीसी और ट्रांसक्रिप्ट वहाँ पर दिखानी पड़ेगी। आगे मैं बात करूँगा कि M.Sc programme के लिए ओनली बिहार डोमिसाइल के स्टूडेंट ही एलिजिबल है। आगे आप देख सकते हो सब्जेक्ट वाइज सीट दी गई है, किस डिपार्टमेंट में कितनी सीट है यहाँ पर। तो आप यहाँ पर नोट कीजिएगा BAU में 79 सीटें और आईसीआर की सीटें वो 23 है। टोटल 102 नंबर ऑफ सीट दी गई है। और यहाँ पर एलिजिबिलिटी दी गई है आपकी बैचलर डिग्री होनी चाहिए एग्रीकल्चर में या फिर हॉर्टिकल्चर में आपके पास डिग्री होनी चाहिए, तो आप अप्लाई कर सकते हो। आगे आप यहाँ पर देख सकते हो कैटेगरी वाइज सीट भी दी गई है यहाँ पर M.Sc programme के लिए किस कैटेगरी में कितनी सीट है और किस हिसाब से आपका रिजर्वेशन दिया गया है। आगे हम बात करेंगे आपके सिलेक्शन क्राइटेरिया की। तो आप यहाँ पर देखिएगा जो आपका सिलेक्शन होगा वो एंट्रेंस एग्जाम के थ्रू होगा।
और आगे आप यहाँ पर पांच सब्जेक्ट चूज़ कर सकते हो और आपके एग्ज़ाम में मेरिट के अकॉर्डिंग आपकी यहाँ पर एडमिशन होगा। आगे हम बात करते हैं एससी और एसटी कैंडिडेट के लिए मिनिमम फोर्टी परसेंट और अदर कैटेगरी के लिए मिनिमम फोर्टी फाइव परसेंट आपको मिनिमम मार्क्स चाहिए यहाँ पर एग्ज़ाम क्लियर करने के लिए। आगे मैं बात करूँगा पीएचडी प्रोग्राम के लिए, तो आप यहाँ पर नोट कीजिएगा मिनिमम सेवेंटी परसेंट मार्क्स चाहिए आपको मास्टर डिग्री प्रोग्राम में और एससी और एसटी के लिए यहाँ पर सिक्सटी फाइव परसेंट मार्क्स चाहिए। और आप यहाँ पर नोट कीजिएगा आपको bachelor degree ICAR recognise university से होनी चाहिए। स्टूडेंट एमएससी फाइनल ईयर में वो यहाँ पर एलिजिबल है पीएचडी प्रोग्राम के लिए। और एक और चीज़ नोट कीजिएगा, पीएचडी प्रोग्राम में ऑल ओवर इंडिया के स्टूडेंट आप अप्लाई कर सकते हो। आगे हम बात करते हैं नंबर ऑफ़ सीट दी गई है, आप यहाँ पर देख सकते हो डिफरेंट डिपार्टमेंट वाइज सीट दी गई है और यहाँ पर आपका कैटेगरी वाइज सीट को डिवाइड किया गया है। इस पीडीएफ की लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप वहां से इसे डाउनलोड कर लीजिएगा। आगे हम बात करते हैं सिलेक्शन क्राइटेरिया की, तो आपका कॉम्पिटेटिव एग्जाम होगा, उसके थ्रू आपके मेरिट पर आपका सिलेक्शन होगा। आपको 45% मार्क्स जनरल कैटेगरी के लिए और एससी और एसटी के लिए 40% मार्क्स मिनिमम चाहिए यहाँ पर। आगे मैं बात करूंगा आपके एग्ज़ाम का पैटर्न क्या रहेगा, तो आप यहाँ पर देखिएगा आपके 200 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आएंगे और एक क्वेश्चन पॉइंट फाइव मार्क्स का रहेगा और आपको दो घंटे का टाइम मिलेगा एग्ज़ाम के लिए।
आगे मैं बात करूंगा आपको कि फॉर्म कैसे अप्लाई करना है, तो आप यहाँ पर देख सकते हो BAU Sabour की साइट दी गई है, इस साइट पर जाकर आपको फॉर्म फिल करना है। और एप्लीकेशन फ़ीस मैं आपको यहाँ पर बता चुका हूँ, एमएससी के लिए आठ सौ रुपये, और एससी और एसटी के लिए चार सौ रुपये रहेगी और पीएचडी के लिए एक हज़ार रुपये, जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस और एसटी और एससी के लिए पाँच सौ रुपये रहेगी। यहाँ पर आप देख सकते हो स्टेप दिए गए हैं कि आपको कैसे अप्लाई करना है। इस पीडीएफ की लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा, आप वहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा। ये आपका सिलेबस दिया गया है एमएससी और पीएचडी प्रोग्राम के लिए, तो इसकी भी मैं आपको लिंक दे दूंगा, आप वहां से इसे डाउनलोड कर लीजिएगा। तो दोस्तों ये थी एक जानकारी जो एमएससी और पीएचडी डिग्री प्रोग्राम से Bihar Agricultural University निकली थी। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.